हलो दोस्तों आज के वीडियो हम बात करेंगे CAC Digital Sewa Portal के माधियम से देखिए अगर आप CAC Digital Sewa Portal में जो है बालेट में जो है पैसे एड़ करना चाहते तो यहाँ पे पेमेंट एड़ करने का जो मेथड है काफी चेंज हो गई है वो आपको जनकारी होना चाहिए कि किस मेथड से पैसे एड़ करेंगे ताकि हमें एक्स्टा चार्ज न देने पड़ें पूरी डिटेल्स बताएंगे कि किस मेथड से आपको कितना एक्स्टा चार्ज लगेगा और किस मेथड से फिरियो अपकोस्ट जो है आप ऐसे एड़ कर सकते जितना एमाउंट आप यहा कि आप क्लिक करेंगे क्लिक करते ही नए इंटर्फेस इस तरह से open हो जाता है जहां पर यहां पर आपको amount इंटर्ट करना होता है कि कितना amount जो है आप अपने wallet में add करना चाहते हैं यहां पर mobile number जो है आपको इंटर्ट कर लेना आता है जो आपको मुवाइल नंबर है वो आप यहाँ पर इंटर्ट कर सकते हैं जो भी हो यहाँ पर इंटर्ट कर लेंगे देखे यहाँ पर अगर आप HDFC PG और Axis PG से पेमेंट एड़ करते हैं तो आपको कोई भी एक्स्टा चार्ज यहाँ पर नहीं लगेगा अगर आप CAC Global Payment से जो है पेमेंट एड़ करते हैं तो इसमें आपको एक्स्टा पेमेंट देने पड़ेंगे तो आपने समझ लिए यहाँ पर HDFC PG Axis Bank PG से आप पेमेंट एड़ करेंगे तो कोई भी एक्स्टा चार्ज जो है आपको नहीं देने होंगे CAC Global Payment से भी आपको एक्स्टा चार्ज लगेगा या आप जो है add money to wallet using other PG से करेंगे तो भी आपको जो है यहाँ पे एक्स्टा पेमेंट आपको देना होगा पेमेंट एड़ करने के लिए उसकी डिटेल्स यहाँ पे इस तरह से दिया गिया है यहाँ पे Global Payment से जो है आप add करते हैं पैसे तो आपको less than 2K में जो है 0.40% लगेगा और 2000 से ज़्यादा आगर आप पैसे add करते हैं तो 0.90% जो है आपको यहाँ पे extra charge देना पड़ेगा CC Avenue में जो है आपको 0.90% जो है extra payment देना पड़ेगा PayU Money से जो है 0.64% extra charge देना पड़ेगा और HDFC PG में जो है कोई भी extra charge आपको नहीं लगेगा तो आप लोग जो है मैं prefer करूगा कि आप लोग HDFC PG और XIS PG से जो है payment add करें ताकि आपको extra charge देना पड़ेगा देकि कभी कभी ऐसा भी होता है HDFC PG और XIS PG का जो option है यहाँ पे server down हो जाता है अगर आपको emergency हो तो फिर आप global payment या add money to other wallet using other PG से payment को add कर सकते है emergency हो तो otherwise जो है HDFC PG या XIS PG से जो है payment को add करें ताकि आपको extra charge न देना पड़ेगा और इस तरह की informative वीडियो की जनकारी के लिए आप चैनलन को subscribe कर बेलाइकर जरूर प्रेस कर लिजेगा ताकि आपको CACC related जो इतनी भी नई नई अपडेट हो नई नई सर्विस हो उसकी जनकारी आपको मिलती रहे और CACC related आप वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारा playlist जो है CACC के नापर बना हुआ है उस पर आप CACC related जितनी भी सर्विसे से उनकी अपड़न कारी वहाँ पर ले सकते हैं मिलते हैं किसी नए informative वीडियो के साथ तब देक लिए बाए जये